हिंदू ध्रम में तुल्सी का पोदा देवी के रूप में पूजा जाता है इसका ना सिर्फ ओशदी के रूप में प्योग होता है बलकि हिंदू ध्रम में से पोदे को देवी का रूप मानकर पूजा की जाती है कहते हैं कि धार्मिक माने तो कि नमसार तुलसी के पोदे में माता लक्षमी का वास होता है इसे देवी का रूप माना गया है जोति शास्त्र में तुलसी से जुड़े कई उपाई बताए गए हैं जीवन में आरही अनेक समस्या उसे चुड़कारा पा सकते हैं तुलसी के पोदे में यदि आप लाल रंका कलावा बानते हैं तो उसका अलगी महत्व होता है तुलसी के कलावे बानने के कई फायदे हैं कहते हैं कि तुलसी वह यदि आप लाल रंग का लावा बानते हैं, आर्थी की स्थिति आपकी मजबूत होती है, धन समपती आपकी बढ़ती है, आपकी जो भी धन संबंदी समस्या हैं, वो सब आपकी दूर हो जाएंगी. तुलसी के पोदे में लाल रंग का कलावा पाने से माता लक्ष्मी और भग्वान विश्णों की किर्पा आपको प्राप्त होगी ये बेहद शुब माना जाता है आप प्रति दिन तुलसी के पोदे में जल अरपन करें और शाम के समय हो सके तो गी का दीपक तो अवश्य ही जलाएं इससे घर में सुक्षान्ती बनी रहती है देवी लक्ष्मी की किर्पा प्राप्त होती है आपके घर से सारी नाकारात्मा कुड़जा दूर हो जाएगी और सकारात्मा कुड़जा का आगमन होता है इसलिए हो सके तो तुलसी का पोदा आवश्य ही लगाएं और नियमित रूप से उसकी पूजा अर्जना करें कहते हैं कि तुलसी की पूजा करने से कुण्डली में बुद्ध संबंदी जितने भी दोश होते हैं सब दूर हो जाते हैं आर्मी की नोकरी वेपारादी में सफलता मिलती है दिन दूनी रात चोगनी उनत्ती होती है घर में सुख शान्ती बनी रहती है और संबंता बढ़ती है तुलसी में एक कलावा बानने से आप जाता का अपने जीवन में आ रही हैं नेक समस्याओं से चुटकारा पा सकता है इससे हो सके तुलसी के पूजा वश्य करें उसमें जल चड़ाएं शाम के समय घी कदीपक जलाएं और एक कलावा लाल रंग का कलावा भी बान दे इससे आपकी हर समस्याओं का समाधान होगा कर दूना